दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। अगर आपने लैंग्वेज वन या लैंग्वेज टू में संस्कृत भाषा को ले रखा है सीटेट की परीक्षा में, ये वीडियो आपके लिए ही है। पंद्रह क्वेश्चंस का ये मॉक टेस्ट रहेगा, प्रीवियस ईयर बेस्ड। समझते चलिएगा कि किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं और कैसे हम सही विकल्प तक पहुंचेंगे। पहला प्रश्न है, व्याकरण शिक्षणस्य मुख्योद्देश्यम अस्ति, अर्थात प्रश्न क्या पूछ रहा है, व्याकरण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है। पहला ऑप्शन है उच्चारण संशोधनम, यानी उच्चारण का संशोधन करना। छात्राणाम संप्रेषणात्मक कौशलानाम विकासा, यानी छात्रों में संप्रेषणात्मक कौशल का विकास करना। संप्रेषणात्मक कौशल का मतलब होता है जो हम बातचीत करते हैं, विचारों का आदान प्रदान होता है, उसका विकास करना। छात्राणाम स्मरण शक्ति संशोधनम, यानी छात्रों की स्मरण शक्ति को संशोधित करना। छात्राणाम अवबोधनात्मकानाम कौशलानाम आकलनम, यानी छात्रों में अवबोधनात्मक कौशल का आकलन किया जाए। व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य क्या है, आपको व्याकरण क्यों पढ़ाई जाती है। पहले ऑप्शन का मतलब आप ये समझ रहे होंगे कि उच्चारण का संशोधन करने के लिए, यानी जो बोलचाल की भाषा में जो हम भाषा का प्रयोग करते हैं, बोलते हैं, उसमें संशोधन करने के लिए, बोलने वाली भाषा में संशोधन करने का उद्देश्य होता है व्याकरण शिक्षण का। तो उत्तर क्या होगा पहले प्रश्न के लिए? क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका छात्राणाम संप्रेषणात्मक कौशलानाम विकास, अर्थात छात्रों में संप्रेषणात्मक कौशल का विकास करना व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य होता है। अब यहाँ पर संप्रेषणात्मक कौशल ही उत्तर क्यों हुआ? क्योंकि संप्रेषणात्मक कौशल में आपके आ जाते हैं विचारों के आदान प्रदान करने वाले कौशल, यानी बोलना भी इसमें आ जाएगा और यहाँ पर सुनना भी आ जाएगा, तो इसलिए इसका आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी व्याकरण शिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है छात्रों में संप्रेषणात्मक कौशल का विकास किया जाए। दूसरा प्रश्न, छात्र चिंतन विकास दृष्टया कीदृशा प्रश्ना चिंतनात्मका। छात्र चिंतन विकास की दृष्टि से कौन सा प्रश्न चिंतन से संबंधित है? तथ्यात्मक प्रश्न, पाठ्य वस्तु आधारित प्रश्न, वैयक्तिक प्रतिक्रियात्मक प्रतिक्रियात्मकाः प्रश्नाः, अमुक्ता प्रश्न। अमुक्ता मतलब क्लोज एंडेड, जिसके फिक्स आंसर हो, क्लोज एंडेड हो गया ये। तो ये उत्तर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर बच्चा कोई, यहाँ पर बच्चे की कोई चिंतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा, सोच करके आंसर नहीं देगा, सिंपल आंसर आ जाएगा। क्लोज एंडेड का मतलब क्या है, जैसे आपसे प्रश्न पूछा जाए कि भारत की राजधानी कहाँ है या फिर ताजमहल कहाँ है, इमामबाड़ा कहाँ है? तो इसके डायरेक्ट फिक्स आंसर, यहाँ पर बच्चे को कुछ सोचना नहीं है, डायरेक्ट आंसर कर देना है। लेकिन छात्रों में चिंतन विकास के लिए जो प्रश्न है वो कैसा होना चाहिए, पाठ्यवस्तु आधारित भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। वैयक्तिक प्रतिक्रियात्मक प्रश्न, अर्थात इस प्रकार का प्रश्न हो जिसमें प्रतिक्रिया हो, डिफरेंट प्रतिक्रिया हो, कई प्रकार की प्रतिक्रिया हो। वैयक्तिक मतलब होता है अलग अलग प्रकार की, आपका कुछ और सोचना है, किसी भी परिप्रेक्ष्य में किसी और बच्चे का कुछ और सोचना है, तो यहाँ पर क्या होगा, बच्चे के चिंतन का विकास होगा, चिंतन क्षमता का विकास होगा, इसलिए यहाँ पर वैयक्तिक प्रतिक्रियात्मक प्रश्न इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तीसरा प्रश्न, कक्षायां वैविध्यपूर्ण भाषा परिवेशे सुव्यवस्थित अधिगमनार्था का युक्ति समीचीना, यानी कक्षा में वैविध्यपूर्ण भाषा परिवेश के अंतर्गत सुव्यवस्थित अधिगम के लिए कौन सी युक्ति, कौन सा विकल्प यहाँ पर जो दे रखे हैं, समीचीना का मतलब है उपयुक्त होगा। लक्ष्य भाषायाः अप्रयोग स्थितो सुविधानां प्रत्याहरणम, मातृभाषा बहुधा प्रयोग यानी मातृभाषा का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाए, लक्ष्य भाषा का अनुशासित उपयोग किया जाए, अधिगम कस्य संप्रेषण च संवर्धनार्थम संरचनात्मक अंतःक्रिया गतिविधि च, यानी अधिगम के अंतर्गत अधिगम के अंतर्गत संप्रेषण और उसके संवर्धन मतलब विकास के लिए संरचनात्मक अंतःक्रिया और गतिविधियों का आयोजन किया जाए। तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है, गतिविधि आधारित अगर हम अधिगम करा रहे हैं तो यहाँ पर आपका चौथा विकल्प ही सही हो जाएगा, क्योंकि वैविध्यपूर्ण भाषा परिवेश है तो हम यही चाहेंगे कि अधिगम के अंतर्गत संप्रेषण और उसके संवर्धन के लिए रचनात्मक या संरचनात्मक तरीके से अंतःक्रिया और गतिविधियों का आयोजन कराया जाए। तो इस प्रश्न का चौथा विकल्प सही हो जाएगा। चतुर्थ्याम कक्षायाम द्वितीय भाषा रूपेण संस्कृत शिक्षणस्य कृते सामग्र्याः चयनस्य का आधार, यानी चतुर्थ कक्षाएं मतलब कक्षा चार में द्वितीय भाषा के रूप में संस्कृत शिक्षण के अंतर्गत सामग्री चयन का आधार क्या होगा? कल्पनाशील भाषा, शब्द संख्या, स्तरानुगुणम भाषा समुपयोगा या फिर काव्यात्मक। तो कक्षा चार में काव्य का प्रयोग ना के बराबर होता है, बच्चा कहानी के माध्यम से सीखता है, तो ये तो सही उत्तर होगा नहीं। शब्द संख्या भी नहीं होगा, यहाँ पर उत्तर हो जाएगा स्तरानुगुणम भाषा या समुपयोगी, यानी बच्चों के स्तर के अनुसार हम बच्चों को भाषा सिखाएं। ये तो पूछ रहा है कि द्वितीय भाषा, हम दूसरी भाषा के रूप में अगर संस्कृत सिखा रहे हैं तो उसके लिए सम, जो हम सामग्री चयन करेंगे उसका आधार क्या होगा? तो आधार ये होगा कि बच्चे की मानसिक क्षमता और उसके स्तर को ध्यान में रख करके हम प्रयोग में लाएंगे। तो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच देखिएगा, भाषायाः अर्जन संदर्भे शब्दकोशात्मक विकासः इत्यनेन के अभिप्रायः, पांचवें प्रश्न में पूछा गया है, भाषायाः अर्जन संदर्भे शब्दकोशात्मक विकासः इत्यनेन के अभिप्राय, यानी भाषा अर्जन के संदर्भ में शब्दकोशात्मक विकास यानी वर्ड पावर, शब्दों का कोश जो होता है यानी वर्ड पावर इसको हम कहेंगे, आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे, इसके विकास के लिए दिए के विकल्पों में से क्या अभिप्राय है। भाषा अर्जन के संदर्भ में शब्दकोश के विकास के बारे में दिए गए विकल्पों में आपको बताना है सही विकल्प कौन सा है। समाज व्यक्ति आदि ने आदीनाम संदर्भे शब्द अर्जनम, भाषा अधिग्रहणे अभिप्रेरणा, व्याकरणात्मक विकासम प्रमुख सोपानम, व्याकरण पे हमें अधिक जोर नहीं देना है, वाक्य संरचनायाम अर्जम। तो भाषा अर्जन के संदर्भ में अगर शब्दकोश का विकास हो रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि समाज में व्यक्तियों के द्वारा जो हम भाषा प्रयोग करते हैं वो समाज से सीखते हैं, जो दैनिक बोलचाल की भाषा होती है। व्यक्ति आदीनाम संदर्भे शब्द अर्जनम, तो यहाँ पर समाज के द्वारा हम भाषा को सीखते हैं, हमारा वर्ड पावर बढ़ता है, शब्दकोश का विकास होता है समाज के द्वारा। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। छठा प्रश्न, भारतीय छात्रस्य कस्या शिक्षणाय महती आवश्यकता अस्ति, यानी भारतीय छात्रों में कस्या कौन सी शिक्षण प्रक्रिया की आवश्यकता है। मातृभाषायाः, मातृभाषा तथा प्रादेशिक भाषायों, मातृभाषा तथा आंग्ल भाषाओं का अपि तिस्रः भाषा। प्रश्न संख्या छः, आंसर क्या होगा इस प्रश्न का? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर तिस्त्रिया भाषा, क्योंकि आपको पता होगा भारत में जो भाषा का सूत्र चलता है वो कौन सा चलता है, त्रिभाषा सूत्र चलता है। अब प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि तीन भाषा सूत्र यानी त्रिभाषा सूत्र का फार्मूला किसने दिया? सीटेट ने 2014 या 15 में प्रश्न पूछा भी था। देखिए, कोठारी आयोग की अध्यक्षता में डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी के द्वारा त्रिभाषा सूत्र की संस्तुति की गई। इसमें तीन भाषाएं होती हैं। पहली भाषा आपकी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा होती है, दूसरी भाषा हिंदी भाषी सहराज्यों में यह अन्य आधुनिक भाषा अंग्रेजी भी हो सकती है, ठीक है। गैर हिंदी भाषी जहां पर हिंदी नहीं वहां पर ये इंग्लिश हो जाएगी, अंग्रेजी भाषा। तीसरी भाषा जो होती है वो हिंदी भाषी राज्यों में यह एक अंग्रेजी आधुनिक भारतीय भाषा होगी और गैर हिंदी भाषी राज्य में यह अंग्रेजी एक आधुनिक भारतीय भाषा होगी। तो यहाँ पर तीन भाषाओं की बात करी जाती है भारत के अंतर्गत, भारत की शिक्षण प्रणाली के अंतर्गत आवश्यकता होती है। तो इसका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में चेक करें, एक लिंक मिलेगी जिसमें सभी मैराथन क्लासेस की प्लेलिस्ट हैं, उनको देख लीजिएगा। सीटेट आप अच्छे नंबरों से पहली बार में क्रैक कर पाएंगे।
भाषायां व्याकरण शिक्षणम कस्य समीकरणाय सहायकम भवति, यानी भाषा के अंतर्गत व्याकरण शिक्षण कस्य समीकरणाय सहायकम भवति, मतलब व्याकरण जो है ये किसमें सहायता करता है। शुद्धता यानी एक्यूरेसी आती है, फ्लुएंसी आती है, न्यूमेरेसी, तो न्यूमेरेसी का कोई मतलब नहीं यहाँ पर, लिटरेसी साक्षरता का भी कोई मतलब नहीं है। देखिए व्याकरण का प्रयोग होता है, इससे क्या होगा, एक्यूरेसी आएगी, शुद्धता आएगी। कहीं अगर आप कुछ लिख रहे हैं, जैसे हम एग्जाम्पल के लिए अगर आपको बताएं, जैसे आपने लिखा रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, तो व्याकरण का एक टॉपिक है, आप पढ़ते हैं विराम चिन्ह का, ठीक है, व्याकरण के अंतर्गत ही तो आता है। अब अगर आप यहाँ पर रोको लगाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर हमने कॉमा लगा दिया रोको के बाद, तो इसका अर्थ निकल रहा है रोको मत जाने दो, जो जा रहा है उसको रोको मत जाने दो। अच्छा अगर हम यहाँ पर लगा दें, यहाँ पे इसी कॉमा को लगा दें, तो इसका मतलब क्या हुआ, रोको मत जाने दो उसको जो जा रहा है। अंतर समझ में आया, ठीक है, रोको मत जाने दो और रोको मत जाने दो, थोड़ा सा अंतर है। अर्थात व्याकरण के माध्यम से हम एक्यूरेसी लाते हैं, अपनी जो त्रुटियों को हम दूर करने का प्रयास करते हैं, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, है ना, क्रिया, इन सब की त्रुटियों को हम सही करते हैं। अगर कहीं उच्चारण में भी गलत बोल रहे हैं या लिखने में भी, तो हम अगर व्याकरण की हमें जानकारी है तो उसके माध्यम से हमें हमारी भाषा शुद्ध हो सकती है, कमियों को हम दूर कर सकते हैं जब हमें व्याकरण का ज्ञान होगा। लेखन परंपरायाम अधस्तनेषु किम संबद्धम अस्ति। लेखन परंपरा अधस्तनेषु का मतलब है नीचे दिए गए विकल्पों में से किससे संबंधित है। कथा विचारा, कल्पना, विराम चिन्ह, सम्यक प्रयोगा, समीचीन शब्दावली। क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, तो लेखन परंपरा का संबंध किससे हो जाएगा? प्रश्न संख्या आठ, विराम चिन्ह का सम्यक प्रयोग किया जाए। अगर आप शुद्ध रूप से लेखन परंपरा पे लिखेंगे, मतलब लिखने की जो परंपरा है, तो वहाँ पर विराम चिन्हों का सही से प्रयोग किया जाए, वरना अर्थ का अनर्थ निकल जाएगा। अभी अभी हमने आपको समझाया है रोको मत जानो दो, जाने दो वाले एग्जाम्पल से। क्वेश्चन नंबर नौ, भाषायाम मूल्यांकनस्य मुख्य उद्देश्य कः अस्ति, यानी भाषा के अंतर्गत मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या है? शिक्षार्थियों की त्रुटियों को खोजा जाए, विद्यार्थियों के प्रदर्शन यानी विद्यार्थियों के प्रदर्शन को देखकर उनको प्रमोशन किया जाए। प्रमोशन का मतलब समझ रहे हैं, कक्षा पाँच में बच्चा है, उसका मूल्यांकन किया गया, टेस्ट लिए गए, पेपर हुआ, परीक्षा हुई, रिजल्ट आया, फिर उसको कक्षा छः में हम कर दें, ये होता है प्रमोशन, प्रोन्नति कहते हैं। ठीक है, जैसे कोई एसडीएम की पोस्ट पे होता है लगातार दस बीस साल, दस पाँच साल से, तो उसको क्या है, डीएम बना दिया जाता है।
खैर खैर आप समझ रहे हैं प्रमोशन का मतलब क्या है, अगली कक्षा में बच्चे को प्रोन्नत करना। क्या ये होता है मूल्यांकन का उद्देश्य, या फिर विद्यार्थी साधित उपलब्धि नाम, यानी विद्यार्थियों ने क्या उपलब्धि हासिल की है उसको हम यहाँ पर जांच करते हैं, आकलन करते हैं। अधिगमे त्रुटीनाम निरीक्षणम तथा न्यूनता परिष्करणम, यानी अधिगम में त्रुटियों का निरीक्षण करते हैं फिर उसको हम दूर करते हैं। तो मूल्यांकन का उद्देश्य यही है कि हम कमियों को पता लगाएं और दूर करने का प्रयास करें। हालांकि ये सब होती हैं चीज़ें, ऐसा नहीं है कि नहीं होती हैं, बट जो सबसे सही है मुख्य उद्देश्य यही है कि कमियों को हम पता लगाएं फिर उनको दूर करें। तो इसका आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। भाषायाम निरंतर समग्र मूल्यांकनार्थ कस्योपरि बलम देयम, यानी भाषा के अंतर्गत समग्र मूल्यांकन किस पर बल देता है सबसे ज़्यादा? उत्तम शब्दावली होगा यहाँ पर, परियोजना वर्ग, परियोजना कार्यम, शुद्धोच्चारणम, विभिन्न संदर्भेषु भाषा प्रयोग सामर्थ्यम। भाषायाम निरंतर समग्र, समग्र का मतलब क्या होता है? समग्र आपने पढ़ा होगा, एक शब्द होता है गेस्टाल्ट। आपने गेस्टाल्टवाद बाल विकास में पढ़ा होगा। गेस्टाल्ट का मतलब होता है समग्र, पूर्ण आकार, अर्थात सभी पक्षों पर आपकी पकड़ हो। भाषा के समग्र का जब हम मूल्यांकन करेंगे तो ये जरूरी है कि आप भाषा का समुचित प्रयोग कर पाएं विभिन्न संदर्भों में। ठीक है, उच्चारण नहीं होगा यहाँ पर, प्रोजेक्ट वर्क भी नहीं होगा, प्रयोग पे बल दिया जाएगा, तो यहाँ पर आपका चौथा विकल्प सही होगा। बहुभाषिकता क्या है? बाधा है, प्रमादकारी है, महत्वपूर्ण संसाधन है, समस्या है। तो आप सभी जानते हैं, हिंदी शिक्षण में भी आपने प्रश्न पढ़ा होगा, बाल विकास में भी, भाषा क्या है, महत्वपूर्ण संसाधन का काम करती है। तीसरा विकल्प सही होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह, भाषा यह प्राथमिक रूपम अस्ति, भाषा का प्राथमिक रूप क्या होता है? प्रश्न संख्या बारह। संकेत भाषा, सबसे पहले बच्चा संकेत के माध्यम से सीखता है। छोटा सा बच्चा होता है, उसको खिला जाता है बाबू बउआ कह के, है ना, इशारों में। तो पहले संकेत से बच्चा सीखता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बालेन मातृभाषाया अधिग्रहणम भवति प्रमुखतया, बताइए बालो बालेन का मतलब है बच्चों में मातृभाषा अधिग्रहण करने के संदर्भ में प्रमुख क्या है? सुनना, संभाषण, लिखना, औपचारिक शिक्षण व्यवस्था। बच्चा जब सुनेगा भाषा को तभी तो ग्रहण करेगा, तो सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है? श्रवणेन, अर्थात श्रवण कौशल। यहाँ पर उत्पादक कौशलेषु कस्य समावेशः अस्ति, उत्पादक कौशल में किसका समावेश है? ये 2019 में प्रश्न पूछा गया।
भाषा कौशलों की अगर हम संख्या की बात करें तो चार भाषा कौशल होते हैं, इसको दो भागों में बांटा जाता है। आपका एक हो जाता है ग्रहणात्मक कौशल और एक हो जाता है अभिव्यक्तात्मक कौशल। ग्रहणात्मक कौशल का मतलब होता है जिन कौशलों के माध्यम से हम भाषा को ग्रहण करते हैं उसी को हम कहते हैं ग्रहणात्मक कौशल। तो हम भाषा कैसे ग्रहण करते हैं, या तो सुन करके या तो पढ़ करके, अर्थात सुनना और पढ़ना ये ग्रहणात्मक कौशल है, और बोलना और लिखना ये अभिव्यक्तात्मक कौशल है। अभिव्यक्तात्मक कौशल को ही हम उत्पादक कौशल कहते हैं। इस चीज को यहाँ पर ध्यान रखिएगा और आपका ये तीसरा विकल्प सही हो जाएगा, अर्थात लेखन संभाषणे उत्पादक कौशलेषु अस्ति, ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा। छात्रान् उत्कृष्ट लेखनान् कर्तुम शिक्षकः कुत्र अधिकं ध्यानं ददात यस्य महत्वं सर्वाधिकम। छात्रों में उत्कृष्ट लेखन के समय सबसे अधिक किस पर ध्यान देगा टीचर एक। देखिए यहाँ पर कुछ प्रश्नों के उत्तर में आपको हो सकता है डिफरेंट मिले, क्योंकि किताबों में आंसर कुछ और रहता है, हम आपको कुछ और बताते हैं। हम आपको ऑफिशियली बताते हैं जो आयोग ने आंसर दिए हैं। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो शायद आपकी किताब में व्याकरण दिया रहा है, दिया है, ठीक है, बट इसका आंसर होगा अभिव्यक्ति। उत्कृष्ट लेखन में जरूरी ये है कि टीचर किस पर अधिक ध्यान देगा, अभिव्यक्ति, विचारों, बच्चे जो है अपने विचारों को सम्मिलित करें, अपनी बातों को लिखें, व्याकरण पर ध्यान नहीं देगा। शायद इस प्रश्न का आंसर किताब में लिखा है और शायद इसका मैम ने भी यही बताया, बट ये गलत है, ठीक है। यहाँ पर आपका तीसरा आंसर होगा अभिव्यक्ता, अभिव्यक्ति। अगर आपने अभी तक हमारी पापा वीडियोस को नहीं देखा है, ईवीएस की, सीडीपी की, हिंदी की, संस्कृत की, तो नीचे कमेंट बॉक्स में एक नीले कलर का लिंक मिलेगा, क्लिक करके देखिएगा। इस प्रश्न का उत्तर साथ ही साथ आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आप सभी लोग लिखेंगे जितने लोग देख रहे हैं इस वीडियो को। और यहाँ पर कुछ वीडियोस के लिंक बन करके आ रहे हैं जिनको आप यहीं से क्लिक करके देख सकते हैं। आज की इस क्लास में इतना ही। Thank you so much इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए।